देखिए, राजनीतिक परंपरा से हट करके लोकतंत्र को बुनियाद पर स्थापित करने के लिए लोग जब जनादेश देते हैं, वोट देते हैं, तो एक उम्मीद के साथ कि भाई इस बार के जनादेश में हमारे यहाँ ये परिवर्तन होगा, घर में या गांव में या समाज में। तो उस जनादेश के सपना को या उनकी उम्मीदों को, उनकी आकांक्षाओं को मूर्त रूप देने के लिए हम लोग चूल्हा प्रमुख के माध्यम से प्रत्येक चूल्हा परिवार के साथ जीवंत संपर्क बनाए, उसके सुख दुख या हर तरह की परिस्थिति के लिए हमारे चूल्हा प्रमुख उस परिवार के साथ जुड़े रहेंगे।
अभी तक
हम सिर्फ जनादेश लेने मात्र का रिश्ता नहीं बनाना चाहते, केवल विधायक चुनने के लिए नहीं रहना चाहते, बल्कि जो हम उनसे जनादेश लिए हैं इसका ऋण रत्ती रत्ती हम चुकता कर सकें, इसके लिए हम लोग चूल्हा प्रमुख बने। अभी तक करीब चौदह पंद्रह विधानसभा क्षेत्रों में चूल्हा प्रमुख का सम्मेलन हो चुका है और हम लोग ये सुनिश्चित कर रहे हैं कि जहां हमारे चूल्हा प्रमुख जाग चुके हैं वहां कोई और कुछ नहीं हो सकता और निश्चित तौर पर लोगों का कमिटमेंट हमारे साथ है। जिनकी जिम्मेवारी लेंगे तो उसको खरा उतरने के लिए तो चूल्हा प्रमुख हमारा वहाँ रहेंगे ना। जहाँ मजबूत है, इस बार पार्टी मजबूती के साथ चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही है। हम कोई मजबूरी वाला नहीं लड़ना चाहते हैं। दूसरी बात, हम अपने भरोसे लड़ना चाहते हैं, भाग्य भरोसे नहीं। और हम जहाँ तैयारी किए हैं निश्चित तौर पर चुनाव हम वहाँ जीतेंगे और जहाँ जीतेंगे वहाँ लड़ेंगे। बड़े भाई और छोटे भाई दोनों भाई का एक ही मकसद है कि लोकसभा में जिस तरह से प्रचंड बहुमत लाए थे वही प्रचंड बहुमत विधानसभा में भी लाएं।
तो क्या BJP के साथ अभी तक जो सीट शेयरिंग की जो बात तय नहीं हो पाई है, अब समय भी कम है, क्या कुछ इस पर बात आगे बढ़ी है?
इन तमाम चीज़ों पर केंद्रीय नेतृत्व निश्चित तौर पर विचार कर रहा है और जल्द ही इस पर केंद्रीय स्तर पर निर्णय होगा और आपको बता दिया जाए।
आमने सामने कब बैठेंगे? अभी तक तो बैठे नहीं।
बताएंगे भाई, बैठक होगा तो सबसे पहले आप ही को बताएंगे।